बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper Hacker में। मैं Suraj raj आज के वीडियो देखने वाले हैं जो भी छात्र Bsc 3rd year में है, हम Botany का 2nd paper लेके आए हैं। Botany का फर्स्ट paper पहले से अपलोड कर रखा है। आप सभी छात्रों से अनुरोध है और हाथ जोड़कर विनती है, इस वीडियो को शेयर कर दो यार, ठीक है, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत खास वीडियो है, क्योंकि आपका जो भी दोस्त है ना वो यार अच्छे नंबर से पास होना चाहिए आपके साथ में, समझ रहे हैं ना। हाथ जोड़कर विनती है, इस वीडियो को शेयर कर दो, जो भी आपके पास ग्रुप है, ठीक है, जो भी आपके ग्रुप बने हुए हैं उसको शेयर कर दो, क्योंकि यार आपके दोस्त को सबसे पहले ये न्यूज मिलनी चाहिए कि 2022 के पेपर में जो अभी आने वाला है, परसों पल्ले दिन जो पेपर है उसमें कौन से क्वेश्चन आए, समझ रहा है। ये जरूरी है यार, मैं समझ रहा हूँ। आप यार आपके साथ में आपका दोस्त पास होगा तो कैसा लगेगा आपको? अच्छा लगेगा ना, बहुत अच्छा लगेगा, आपका साथी आपके साथ रहेगा। अब यहाँ देख लो, ये जो बात करने वाले हैं Bsc 3rd year के लिए Botany के 2nd paper की बात करने वाले हैं हम। अब यहाँ बात करेंगे 2022 में आने वाले, यार ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करो करो यार प्लीज, और चैनल को अभी सब्सक्राइब करो, अभी सब्सक्राइब करना है चैनल को, और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करो। अभी यहाँ बात करेंगे, सबसे पहले समझ लो कुछ। मैंने कुछ दिन पहले आपको केवल 17 से 18 क्वेश्चन दिए थे, ये सबको पता होगा, और मैंने आपसे ये बोला इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस लाओगे, मतलब कि 85% प्लस 2022 के टॉपर तुम, समझ रहे हैं। अब मैंने उसके बाद में कहा कि 13 से 14 क्वेश्चन जो आज मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूं, आज की बात है, जो आपसे 4 से 5, 6 से 7 दिन पहले प्रोवाइड कराता हूं, आप इन क्वेश्चनों को याद करोगे तो 80% प्लस लाओगे। अब देखो 13 से 14 क्वेश्चन केवल, समझ रहे हैं ना। और हाँ ये भी सुन लो, एग्जाम से 2 डेज पहले आपको केवल 10 क्वेश्चन दूंगा, ये 10 क्वेश्चन पढ़ के आप 70% लाओगे। अब आपको बता दो कि आप कौन से क्वेश्चन पढ़ना चाहोगे, एग्जाम से 2 दिन पहले वाले या 4 से 6 दिन पहले वाले। तो 4 से 6 दिन पहले वाले आज की वीडियो है, जो 80% आप लाओगे, आप टॉपर बन जाओगे, समझ रहे हैं ना। अब आपके हाथ में मेहनत है। आपको ये जो नोट्स आपको दिखा रहा हूं, इसके आप नोट्स शॉर्ट में डाउनलोड करना चाहते हैं तो paper hacker dot in की वेबसाइट पर जाइए और वहां से इस नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। आपका भाई बहन BA, BSc, BCom, M M S C, M com कुछ भी कर रहे हैं, उन्हें बता दो यार Paper Hacker से पढ़ो, बस कुछ मत देखो। इतिहास बदलना है तुम्हें अब, समझ रहे हैं ना। बार बार रिजल्ट में लिख के आता है फेल, अब इतिहास बदलना है। उनसे बोल देना कि फेल करने से पहले सोच लेना, समझ रहे हैं ना। हाँ अब देखो, समझ लो ध्यान से। अब उस टीचर से बोलेंगे जो हमारी कॉपी चेक करती है कि फेल करने से पहले सोच लेना। अब हम कुछ नया करने वाले हैं। अब देखो ध्यान से, Botany के 2nd paper में पहला क्वेश्चन न्यूक्लिक एसिड और उसका स्ट्रक्चर, न्यूक्लिक एसिड उसकी संरचना, डीएनए जेनेटिक मटेरियल है, ये आपको सिद्ध करना है। और सिद्ध कैसे करेंगे, कैसे किया था उन्होंने, चूहे में, और उन्होंने जब कर आपस में निमोनिया हो गई थी, फिर निमोनिया नहीं हुई, तो उस समय तीन चार जो वैज्ञानिक थे उन्होंने सिद्ध किया कि डीएनए एक अनुवंशिक पदार्थ है और इससे ये ये क्रियाएं होती हैं। वो एक सिद्ध करने का शॉर्ट तरीका होता है। जेनेटिक कोड क्या है, जेनेटिक कोड को आप पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। प्रोटीन संश्लेषण आप पढ़ लेना, 100% पेपर में छप रहा है। बाकी फालतू कुछ मैं नहीं पढ़ाऊंगा, मैं वो पढ़ाऊंगा जो पेपर में आ रहा है। पॉलीसैकेराइड्स क्या होते हैं, ये कार्बोहाइड्रेट्स के पार्ट होते हैं भाई, आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन आप सबसे ज्यादा ये क्वेश्चन पढ़ना, विटामिन्स और विटामिन्स के प्रकार, टाइप, स्रोत, कार्य, ठीक है, कमियां। जो कार्बोहाइड्रेट्स पढ़ोगे उसमें ही पॉलीसैकेराइड देखने को मिलेगा, पॉलीसैकेराइड, ओलिसैकेराइड और ठीक है ये सब। वाटसन क्रिक डीएनए मॉडल जिसे डबल हेलिक्स मॉडल होता है, वो आप पढ़ के जाएंगे, 100% पेपर में छप रहा है। और बताओ, छप रहा है यार, छपने वाली देखो प्रकाश संश्लेषण मैंने अभी आपको बताया था ऊपर, वो पढ़ के जाना। संरचना वर्गीकरण आ गया भाई क्वेश्चन, कुछ बाहर से नहीं आएगा। एंजाइम के प्रकार, कार्यविधि को पढ़ लेना। जैविक प्रौद्योगिकी क्या होता है आप इसको पढ़ के जाएंगे। जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या होता है आप इसको पढ़ के जाएंगे। बाकी इनको छोड़ो, ये छुड़ा रहा हूं मैं आपको, ठीक है। एक क्वेश्चन ये जरूर देख लेना, ये वाला, ये वाला ताला चाबी सिद्धांत, ताला चाबी सिद्धांत, प्रेरित जोड़ सिद्धांत, ठीक है, इसको पढ़ के जाएंगे। चलो खत्म, बाय बाय टाटा। अब देखो ये वाला क्वेश्चन डीएनए आरएनए, डीएनए आरएनए में अंतर आप देख के जाएंगे, डीएनए आरएनए में अंतर देख के जाएंगे। यहाँ देखो अनुलेख, अनुलेखन क्या होता है, एंजाइम की गतिविधि के बारे में, और आपको गिब्स की मुक्त, जो मुक्त ऊर्जा अवधारणा है, concept of the Gibbs free energy के बारे में, ये पढ़ के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट। चलो बाय बाय। इसके बाद में आप क्या देखेंगे, ये देखेंगे डीएनए फिंगर प्रिंटिंग क्या होता है, डीएनए फिंगर प्रिंटिंग के बारे में पढ़ेंगे। और ये आता है एटीपी, एटीपी क्या होता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओवरलैपिंग जीन पढ़ लेना, ओवरलैपिंग जीन पूछ लेता है। और उसके बाद में कोएंजाइम, ये एंजाइम के प्रकार जब पढ़ोगे वहां आपको देखने को मिलेगा। टीएनए ट्रांसफर आरएनए जो होता है, आरएनए की संरचना देख लेनी है। और ये है हाउस कीपिंग जीन, इसको पढ़ लेना है। सेकंड मैसेंजर को पढ़ लेना है, ठीक है। और इसमें आपको कुछ खास और नहीं देखने को जरूरत है। और ये है आपका पादप ऊतक, ये देखो plant tissue culture, plant tissue culture is most important है, ठीक है। और, और यह है protoplasm culture. Recombinant DNA technology पढ़ लेना, रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी पढ़ लेना, ये जूलॉजी में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ आप पढ़ लोगे वहां भी काम हो जाएगा, बात वही है, एक जगह पढ़ लो काम हो जाएगा, बल्ले बल्ले हो जाएगी, ठीक है। और एक पादप हार्मोन्स क्या होते हैं, पादप हार्मोन्स जो वृद्धि हार्मोन्स बोलते हैं, ऑक्सिन और जिबरेलिन, पादप हार्मोन्स पढ़ लेना, बस यही पढ़ना है, बाकी कुछ खास नहीं है इसमें। वैसे तो बहुत कुछ दे रखा है, ऊष्मागतिकी के नियम के बारे में मत देखो, बस यही कर लो। अरे इतने ही पढ़ लो यार, कोई फेल करने वाला नहीं है आपको। जब हमने कमेंट कर दिया ना कि आ रहा है तो आ रहा है, ये समझ लो। चैनल को अभी सब्सक्राइब करके रख लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, जो भी वीडियो आए दो दिन पहले वही देख के चले जाना, काम हो जाएगा, बल्ले बल्ले हो जाएगी आपकी। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो।